BizTak के पॉपुलर शो मार्केट राउंडअप का बजा डंका। एनबा बेस्ट बिजनेस प्रोग्राम बना मार्केट राउंडअप। शेयर बाजार के सटीक एनालिसिस के लिए दर्शकों ने BizTak पर जताया भरोसा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BizTak, मैं हूं रजत देवगन और इस खास शो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हाल में शेयर बाजार में बहुत ज़्यादा उचार, उतार चढ़ाव देखने को मिला है और आप, आपके मन में भी अगर सवाल आ रहा है कि बाजार रिकॉर्ड स्तरों के करीब है, क्या यहाँ पर पैसा लगाना चाहिए कि नहीं, क्या आपका पोर्टफोलियो परफॉर्म करेगा या फिर इस साल शेयर बाजार दौड़ेगा या फिर ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली आ जाएगी, और फंड हाउसेस की अप्रोच क्या है। अगर आपको ये सारे सवालों के जवाब चाहिए तो ये इंटरव्यू आपके बेहद काम का है। हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान इस शो में जुड़ रहे हैं, Sunil Subramaniam ji, MD Sundaram mutual fund के। सुनील जी नमस्कार, स्वागत है आपका BizTak पे। सर, रिकॉर्ड स्तरों पर शेयर बाजार पहुंच गया, लेकिन इस बार बहुत झटके देखने को मिले हैं और अभी पता ही नहीं चल रहा कि बाजार का मूड माहौल क्या है। ऐसा डर लगता है बाजार में जो पिछले दो सालों में नहीं देखने को मिला वो अब देखने को मिल रहा है। तो क्या ये मौका है या धोखा?
देखिए, मैं एक फिल्मी डायलॉग से शुरू करूंगा कि डर के आगे है जीत है, ठीक है। और ये मैं क्यों कह रहा हूं कि देखिए, मार्केट की अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म में बढ़त होती है नॉमिनल जीडीपी के साथ, और नॉमिनल जीडीपी होता है जो रियल जीडीपी, यानी कि जो कारखाने चल रहे हैं, जो आप खरीदारी कर रहे हैं, उसका जो इम्पैक्ट देश के ऊपर आता है, और जो महंगाई है जो बढ़ती है उसके साथ, तो दोनों को जुड़ा के नॉमिनल जीडीपी कहते हैं। और मार्केट में नॉमिनल जीडीपी लॉन्ग टर्म में बिल्कुल बनता है। आप हिस्टोरिकल देखिए, क्या है कि आपकी लंबी वक्त तक मार्केट में रहना पड़ता है। और ये क्यों बात होती है, क्योंकि कॉर्पोरेट जो है टॉप 500, टॉप 1000 कॉर्पोरेट्स लिस्ट होते हैं ना, तो क्या है कि बार्गेनिंग पर उनके साथ होता है, तो इन्फ्लेशन की बढ़त का वो पूरा फायदा उठाते हैं अपने प्रोडक्ट के दाम को बढ़ाते हुए। चाहे ये लोकल आम जनता को इन्फ्लेशन भारी पड़े, मगर कॉर्पोरेट्स को इसमें फायदेमंद बनता है, वो एक चीज है। सेकंड, जो भी आप खरीदारी जो भी होता है देश में, उनका लाभ उठाने वाले वो stockmarket की दिग्गज कंपनियां हैं। तो इस हाल में लॉन्ग टर्म में कोई फिक्र की बात नहीं है, क्योंकि देश की जो एक आगे की, अ, आउटलुक आप देखें, सबसे बड़ी बात हमारे पास जो देश के पास है वो है हमारी जनसंख्या, क्योंकि आज हम चीन को ओवरटेक कर चुके हैं। सेकंड चीज है कि हमारी वर्ल्ड में second youngest population by average है, जो साउथ अफ्रीका हमारे से आगे है। मगर तीसरी बात यह है कि हमारी जो पॉपुलेशन की एडिशन हो रही है, एट द सेम टाइम चीन की पॉपुलेशन घट रही है, तो balance of power of labour हमारी ओर बहुत स्ट्रांगली शिफ्ट हो रहा है। इसीलिए 2060 तक हमारी जनसंख्या बढ़ती होने जाने वाली है और हमारे लेबर फोर्स बढ़ेंगी। तो इसके कारण हमारे देश की जो एक आउटलुक आप देखें, भविष्य बहुत बढ़िया है, क्योंकि जो चाइना ने हासिल किया था वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग कैपिटल का स्थान, वो India हासिल करने जा रहा है। पीएलआई की स्कीम के जरिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी के जरिए, ये सब उसी डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं। अगले सात आठ दस साल तक आप देखें कि India के जीडीपी ग्रोथ बहुत बढ़िया रहेगी। इसलिए लॉन्ग टर्म निवेश को कोई डरने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट जो भी करेक्शन आता है वो एक खरीदने का मौका होता है। मगर शॉर्ट टर्म में उतार चढ़ाव क्यों होता है? अगर देश का भविष्य इतना अच्छा है तो शॉर्ट टर्म में इतना उतार चढ़ाव की लिक्विडिटी जो आती है वो वैक्स एंड when होती है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में भी कुछ लोग आते हैं, लॉन्ग टर्म में आते हैं। शॉर्ट टर्म में आते हैं फेड की रेट पॉलिसी को लेकर, आरबीआई की रेट पॉलिसी को लेकर, ऑयल की दाम को लेकर, ये इनका आउटलुक छह महीने, एक साल, डेढ़ साल तक रहता है, तो आते जाते हैं, प्रॉफिट बुक करते जाते हैं। इसलिए आपको खरीदारी भी होती है और बिक, बिक, बिकवाली भी होती है। मगर बात ये देखें तो लॉन्ग टर्म कैपिटल भी India को आता है, sovereign wealth fund, pension fund बाहर से वो सपोर्ट देती है। दूसरी बात है कि देश में एक बहुत बड़ा जो शिफ्ट हुआ है कि अवेयरनेस अबाउट इक्विटीज। अब डीमैट अकाउंट की नंबर्स तो देख रहे हैं आप, बढ़ते हुए जा रहे हैं, फिर भी आप देखें म्यूचुअल फंड की बात करें तो दो चीज सामने उठती है। एक, 2010 में बैंक डिपॉजिट के माफिक 14% ही था म्यूचुअल फंड का शेयर, आज दुगना बन के 27% हो गया। यानी लोग धीरे-धीरे बैंक डिपॉजिट से लेकर म्यूचुअल फंड में निवेश करना शुरू कर दिए। और जैसे ही ये तेजी से बढ़ती है, क्योंकि अमेरिका में तो म्यूचुअल फंड का टोटल नंबर बैंक डिपॉजिट से ज्यादा है, 100% से बेटर है। सेकेंड बात यह है कि लोगों ने एक जो तरीका अपनाया है थैंक्स टू द एम्फी की म्यूचुअल फंड सही है कैंपेन, और ये कि एसआईपी एक बहुत बड़ा एक अच्छा तरीका है आपको मार्केट में निवेश करने का। तो कोविड के टाइम में 8000 करोड़ की एसआईपी थी बिगिनिंग ऑफ कोविड, आज 19,000 करोड़। तो हर महीने फंड मैनेजर को अगर 19-20 हजार करोड़ आ रहे हैं तो खरीदारी तो बनती है। तो ये दोनों एक सपोर्ट आते हैं कि जब भी कोई शॉर्ट टर्म बुकिंग करता है। और फाइनल में मैं ये बात करूंगा उतार चढ़ाव के पीछे कि generally there are stock market में ट्रेडर्स होते हैं, कुछ रिटेल निवेशक स्टॉक्स में घुसते हैं, पेनी स्टॉक्स या फिन इन्फ्लुएंसर्स के एडवाइस से आके जाते हैं, वो वॉलेटिलिटी क्रिएट करते हैं। दूसरी बात है कि समझिए कि पांच साल का आउटलुक किसने रखा, मगर ये नहीं कि पांच साल पहले जिसने पांच साल का आउटलुक रखा और उसकी कुछ गोल थी उसके लिए तो रिडीम करेगा, क्योंकि उसको वो गोल तो इसके लिए उसने म्यूचुअल फंड में निवेश किया। तो मार्केट में सेलिंग ऑलवेज रहेगी, क्योंकि सेलिंग होता है अपने गोल अचीवमेंट के ऊपर या जो भी टारगेट के ऊपर। इसीलिए लॉन्ग टर्म निवेशक को हर बार ऐसे मौके आते हैं खरीदारी की जब मार्केट में करेक्शन आता है। इसलिए मैं कहूंगा वापस कि ये डरने की मौका नहीं है, डर के आगे जीत है। आप कंटिन्यू निवेश रखिए, मार्केट पे भरोसा रखिए, म्यूचुअल फंड पे भरोसा रखिए और अल्टीमेटली देश पे भरोसा रखिए।
चलिए, तो लॉन्ग टर्म में तो फायदा होने ही वाला है, लेकिन आपने तो इतने फेजेस देखे हैं सर बाजार के, और ये जो फेज है इस समय मार्केट में, ये है प्री इलेक्शन फेज, और पोटेंशियल इंटरेस्ट रेट रेट पे पीक आउट हो सकते हैं, ब्याज दरें जो हैं वो पीक आउट हो सकती हैं। तो ऐसे वाले फेज में आपका क्या अनुमान है, इक्विटी मार्केट कैसे परफॉर्म करते हैं?
देखिए, इक्विटी मार्केट की आउटलुक प्री इलेक्शन की रैली हो रही है, मेरे ख्याल में पोस्ट इलेक्शन भी ये रैली जारी रहेगी, क्योंकि अगर जैसे आंकड़े और पोल्स बता रहे हैं, अगर एनडीए गवर्नमेंट की वापसी हो गई तो एक 10 साल से जो पॉलिसी और रिफॉर्म्स वो कर रहे हैं उसका कंटिन्यूटी रहेगा। यानी आपको एक 15 साल 2014 से 2029 तक का एक ग्रोथ का प्लान स्ट्रक्चर्ड स्ट्रेटेजिकली जो किया है गवर्नमेंट ने, उसका पूरा फायदा आपको आने वाले दिन में आने वाला है। तो डेफिनेटली एक फॉरेन निवेशक, क्योंकि एट द सेम टाइम हमारी गवर्नमेंट ने भी फिस्कल डिफिसिट को कायम रखा है, अपने खर्चे को भी रेवेन्यू को कम करा के कैपेक्स में खर्चा बढ़ाया है। ये सब एक फॉरेन निवेशक, फॉरेन रेटिंग एजेंसी के लिए बहुत अच्छी बात है। इसलिए इंडिया का रिस्क रेटिंग भी कायम रहेगा और जैसे अभी जून से बॉन्ड मार्केट में हमारी जो इंक्लूजन है उसके फ्लोज भी आ जाएंगे, तो ओवरऑल फॉरेन फ्लोज की सपोर्ट रहेगी जारी। मगर शॉर्ट टर्म के लिए अगर समझें तो दो तीन रिस्क फैक्टर्स भी बनते हैं, ये तो ऑलवेज आंख खोल के देखना चाहिए। एक, मानसून के ऊपर हमारी देश अभी भी थोड़ी डिपेंडेंट है, एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन, उसके साथ इन्फ्लेशन भी, फूड का इन्फ्लेशन आ जाता है। तो आज अभी देखें तो शायद मानसून की आउटलुक अच्छे दिख रही है, मगर जून के अंदर जब एक्चुअल मानसून की फोरकास्ट आ जाएगी और शायद अगर एक उसमें स्लो डाउन दिख रहा है तो शायद फूड इन्फ्लेशन बढ़ सकती है, तो आरबीआई भी रेट कट के बगैर रेट हाइक की बात करे तो वो मार्केट को पसंदीदा चीज नहीं है, तो वो एक शॉर्ट टर्म करेक्शन आ सकता है। दूसरी बात जो सामने आती है कि तेल का दाम, मैंने कहा ना शॉर्ट टर्म फ्लोज के लिए इंडिया अपनी तिरासी प्रतिशत तेल को इंपोर्ट करती है। तो अगर इंटरनेशनली तेल का दाम बढ़ते हुए, जैसे विंटर आता है तो वो तेल का दाम बढ़ता है, तो एक शॉर्ट टर्म हेज फंड जो निवेश करते हैं उनके लिए लगता है कि इंडिया में करेंसी के ऊपर कुछ दबाव आएगा, फिर इन्फ्लेशन पे दबाव आएगा, फिर शायद फिस्कल पे दबाव आएगा, तो इसीलिए वो थोड़ा सॉफ्ट रहते हैं और थोड़ा प्रॉफिट बुक करते हैं। तो अगर तेल के दाम को ट्रैक करना और कैसी उसकी हालत है अगले छह महीने में, ये भी एक रिस्क फैक्टर है। अगर वो ठंडा रहा तो अच्छी बात है। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात है अमेरिकन इलेक्शन, क्योंकि वर्ल्ड की आंखें ऑलवेज अमेरिका के ऊपर रहती है, क्योंकि 60% वर्ल्ड के सॉवरेन वेल्थ फंड का एलोकेशन डॉलर में होता है, तो डॉलर के ऊपर असर क्या होता है ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो अमेरिकन इलेक्शन जैसे नजदीक आती है नवंबर में, तब उसके मार्केट में थोड़ी वॉलेटिलिटी होगी, क्योंकि एक दिन ट्रंप आगे दिखेगा, एक बाइडन आगे दिखेगा, उनकी पॉलिसीज तो जमीन आसमान का फर्क होता है। इंडिया के लिए तो ट्रंप आएंगे या बाइडन आएंगे कुछ डिफरेंस नहीं है, मगर वर्ल्ड की पॉलिटिक्स के लिए, अमेरिका की पॉलिटिक्स के लिए बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है। तो ये तीन रिस्क फैक्टर के कारण थोड़ा वॉलेटिलिटी मार्केट में आ सकता है, मगर फिर भी ये तीनों ऐसे नहीं है कोई लॉन्ग टर्म स्टोरी के ऊपर कुछ झटका आने वाले हैं। तो जो भी मौका है आप एसआईपी या एसटीपी या सिस्टमेटिकली आप मार्केट में खरीदारी करेंगे तो लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए फायदेमंद ही होगा। शॉर्ट टर्म में रिटर्न प्रेडिक्ट करना इतना आसान नहीं है, मुश्किल है, क्योंकि ये सब रिस्क फैक्टर्स जैसे प्ले आउट होते हैं। और फेड का जो अनुमान है कि हम रेट कट जरूर करेंगे जून में, मगर अगर डेटा बहुत स्ट्रांग हुआ तो अगर उन्होंने कहा कि मैं डिले कर रहा हूं तो मार्केट वो भी नहीं पसंद होगी। तो ऐसे थोड़े बहुत दो इंटरनेशनल फैक्टर्स और दो डोमेस्टिक फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए हम एक सावधानी से निवेश करेंगे स्टैगर्ड तरीके से अगले छह महीने के लिए, वो बेहतर चीज होगी निवेशक के लिए।
अच्छा, आपने यूएस फेड का जिक्र छेड़ ही दिया है, तो इस बार अमेरिका में तीन बार रेट कटौती की उम्मीद 2024 में जताई जा रही है, पर क्या यूएस फेड से पहले आरबीआई रेट कट कर सकता है?
आ, मेरे कहने पे मेरे मतलब में नहीं। इसका कारण क्या मैं बताता हूँ। पहली चीज है कि जनरली रेट कट आती है ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए। यहाँ पे तो ग्रोथ तो सात आठ परसेंट पे मजबूत चल रही है, रेट कट की जरूरत नहीं है देश की ग्रोथ के लिए, number one. Number two, India में जो माहौल है ना वो इंपोर्टेड इन्फ्लेशन थ्रू ऑयल और supply side inflation through food ही हमारे इन्फ्लेशन को डिटरमिन करती है। तो डिमांड साइड का उतना पुल नहीं होता इन्फ्लेशन के ऊपर। तो रेट कट या रेट हाइक का असर इन्फ्लेशन के ऊपर दिखता है जब एक डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी हो। India में उतनी ऐसी चीज नहीं है। तीसरी बात है, आरबीआई का रेट कट या रेट हाइक की सोच के पीछे होती है करेंसी का मैनेजमेंट, राइट। अगर यूएस में कट करती है और हमने नहीं कट किया तो नैरो होता है तो रुपी स्ट्रेंथन होगा। तो आरबीआई एक रुपी को बीच में रखने की कोशिश करती है, इसको एक रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कहते हैं, जो सात आठ देशों के साथ अपना करेंसी को कंपेयर कर कर बिल्कुल बीच में रुपी को, बिकॉज बहुत डिवैल्यूएशन हुआ तो शायद एक्सपोर्टर को बेनिफिट होगा मगर इंपोर्टर्स के लिए हानिकारक होगा और ऑपोजिट होता है। तो इसलिए जो रेट कट की बात होती है वो मैं मेरे ख्याल में अगर देखें आपकी at the time that Fed तीन रेट कट कर रही होती है तो इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल से यूएस में चार परसेंट से लेट्स से साढ़े तीन तक आ जाती है इंटरेस्ट रेट्स, और हमारा तो है सात। तो जो डिफरेंस होता है वो वाइडन होता है ना, बिकॉज यहाँ हम अगर रेट कट नहीं करेंगे तो रुपी पे ऊपर थोड़ा दबाव आ सकता है। अगर आरबीआई का मान, बिकॉज एक साल में रुपी का ज्यादा डिवैल्यूएशन नहीं हुआ तो शायद आरबीआई ये भी ये सोचती कि थोड़ा बहुत डिवैल्यूएशन तो हो सकता है, तो इसलिए रेट कट ना करें। तो मेरे ख्याल में ऐसी कोई स्थिति नहीं है कि neither rate cut nor rate hike, मेरे को रेट पॉज ही आरबीआई का इस साल का एक आउटलुक दिख रहा है।
ओके सर, तो फिर क्या गुगली तो नहीं हो जाएगी या यूएस में जो तीन बार रेट कटौती की संभावना है, बातें तो नहीं रह जाएंगी? होगी ना तीन बार रेट कटौती यूएस में इस साल? आपका अंदाजा क्या कहता है?
नहीं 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 नहीं, इस साल में तीन हो या दो हो और अगले साल में पोस्टपोन हो, ये बात यह है कि 2026 तक उन्होंने 250 बेसिस पॉइंट का रेट कट की बात किया है। ये इस साल की बात छोड़िए, मार्केट फ्यूचर को डिस्काउंट करती है। तो यूएस में ओवरऑल 250 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट ओवर थ्री इयर्स है ना, वो प्रोग्राम तो जारी रहेगी और वो, वो मार्केट्स के लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि मार्केट उसी को डिस्काउंट कर रही है ओवरऑल, और वो फ्लोज India को भी आएंगे यूएस की रेट कट। बट India में मैं उतना रेट कट का उम्मीद ना रखे बेहतर होगा, क्योंकि एक बात भी याद रखिए, पिछली बार जब हमारी इकोनॉमी बूम में चली 2003 से 8, वो था हमारा peak bull run, right, economy और मार्केट को, तब देखिए इन्फ्लेशन भी 6-7 परसेंट के लेवल पे ही था। हमारे देश के लिए एक मॉडरेट इन्फ्लेशन जरूरत है, ऐसे नहीं कि 2% इन्फ्लेशन पे, जैसे देखिए नेगेटिव रूरल इन्फ्लेशन हुआ था 2018 के बिगिनिंग में, तो मार्केट में इकोनॉमी और मार्केट दोनों में करेक्शन आई थी। तो India ऐसा इकोनॉमी थोड़ा बहुत हेल्दी इन्फ्लेशन मॉडरेट तरीके से अच्छी बात है, क्योंकि कॉर्पोरेट्स कैपेक्स में निवेश करेंगे अगर उनको अपनी प्रोडक्ट की दाम बढ़ते हुए दिखेगी ना, नहीं तो वो ब्याज का बर्डन कैसे सेट ऑफ करेंगे। तो India थोड़ा अलग है बाकी के देशों में, वहां पे डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी है तो इन्फ्लेशन का बहुत असर होता है। हमारी ये सप्लाई साइड में तो मेरे मानना है कि ये जो इन्फ्लेशन, और आरबीआई ने क्या किया, मैं क्यों कह रहा हूं कि रेट कट नहीं होगा, क्योंकि आरबीआई का टारगेट है 4%। मैं नहीं देख रहा हूं कि इन्फ्लेशन उतना घटेगी, because ultimately supply side और डिमांड साइड का दोनों का बैलेंस लेके 5% के लेवल पे मैं इन्फ्लेशन को देख रहा हूं। तो इसलिए ये भी एक कारण है कि मैं ज्यादा रेट कट नहीं एंटिसिपेट कर रहा हूं आरबीआई से। मगर रेट कट एक बात है, लिक्विडिटी सपोर्ट दे सकती है आरबीआई, उनकी बातें से वो कह सकती है कि मैं सपोर्ट करूंगा, ये सब भी हाथ रखते हैं। आपको नाराज होने की जरूरत नहीं कि रेट कट नहीं हुआ क्या मार्केट में करेक्शन आएगा। मेरे ख्याल में मार्केट ने भी रेट पॉज का ही एक अनुमान लेके आगे जा रही है। ऐसे बहुत रेट कट का बहुत स्ट्रांग उम्मीद मैं नहीं देख रहा हूँ, शायद अगले साल में हो, शायद 2025 में, बट इस साल में मैं नहीं देख रहा हूँ।
राइट सर, मार्केट्स पे ही आते हैं और उसमें फरवरी के बाद से ये भारतीय बाजार में मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर्स में बहुत ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है। और आप तो इतना बड़ा फंड मैनेज करते हैं, आपका एएमसी जो है इतना बड़ा फंड मैनेज करते हैं और आपके म्यूचुअल फंड स्कीम्स में मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में तो बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न भी आपने डिलीवर किए हैं, काफ़ी ऐसे आपके म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं। तो आपको डर नहीं लगता इस वाली गिरावट से, जिस तरीके की गिरावट और जिस क्वांटम की गिरावट इस बार स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स में हुई है?
देखिए, जो बढ़त जो हुआ था फरवरी से पहले और गिरावट जो आई थी, वो आई थी ऐसे स्टॉक में जहां पे ज्यादा फंडामेंटल्स या एक क्वालिटी की फ्रेमवर्क सामने नहीं थी। क्यों बढ़त आई थी उनमें? क्योंकि हवा था एक तरफ, दूसरी तरफ लिक्विडिटी बहुत था, तो हर फंड मैनेजर को ढूंढना पड़ा अच्छे क्वालिटी शेयर, तो थोड़ा डाउन द क्वालिटी का जाना पड़ा, राइट। तो इस बात में हमारी फंड हाउस के बारे में करें तो हमने ऑलवेज क्वालिटी अप्रोच रखा है। तो जो बढ़त हुई थी उसमें पूरा बढ़त हमने कैप्चर नहीं किया, मगर जो गिरावट हुई थी उन स्टॉक्स में हुई थी, क्योंकि क्वालिटी और नॉन क्वालिटी का जो डिफरेंस वो फरवरी में सामने दिखा। तो हमारी जो अब देखिए फंड परफॉर्मेंस एक्चुअली उस गिरावट में हमारी फंड परफॉर्मेंस बहुत इंप्रूव हो गई थी, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होता है, ये करेक्शन क्यों हुआ, ये कि नॉट ओनली म्यूचुअल फंड की स्मॉल एंड मिड कैप में, मगर आउटसाइड द म्यूचुअल फंड के यूनिवर्स में पेनी स्टॉक्स, छोटे मोटे स्टॉक्स जो हैं, एक माहौल बन गया था कि you know low P stocks को खरीदना है, पीएसयू में को खरीदना है। तो बहुत से लिक्विडिटी के कारण सभी के, के स्टॉक को ऊपर उठा लिया लिक्विडिटी ने। तब सभी ने आके एक सावधान की, एक बातचीत की, कहे कि कहीं पे फ्रॉड लग रहा है, ऐसे किया, और उन्होंने म्यूचुअल फंड से कहा कि आप जरा सावधान रहिए कि दो तीन चीज, अगर कोई फ्लोस आपको बहुत ज्यादा हो रहे हैं और डिप्लॉय नहीं कर पा रहे हैं तो आप उस पर कंट्रोल कीजिए, नंबर वन। नंबर टू, उन्होंने कहा कि आप अपनी पोर्टफोलियो में स्ट्रेस टेस्ट कीजिए, यानी आप देखिए कि अगर आपके टॉप टेन इन्वेस्टर्स निकल गए तो आपको अपना लिक्विड वाले स्टॉक को बेचना पड़ेगा, तो बाकी जो रहेगा इन्वेस्टर उसके लिए बहुत कॉन्सेंट्रेटेड हाई रिस्क पोर्टफोलियो बन जाएगी। तो आप सावधान रहिए, उसमें देख लीजिए कि आपके पास एडिक्वेट लिक्विडिटी है top distributor concentration, top investor concentration के हिसाब से। तो ये दोनों चीज उन्होंने जो कही ना, तो म्यूचुअल फंड में क्या है कि by and large mutual funds ने अपना लिक्विडिटी अच्छा रखा, स्ट्रेस टेस्ट के रिजल्ट्स तो सामने आ गए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी क्योंकि सेबी ने ऐसा कहा, थोड़ा बहुत लाइक जैसे मानते हैं कि एक स्मॉल कैप फंड में सेबी का नियम है कि पैंसठ प्रतिशत स्मॉल कैप में रखना चाहिए और मिड कैप में सिक्सटी परसेंट मिड कैप। अभी बाकी का जो पैंतीस है वो कहाँ डाला जाए, राइट? तो पहले सेबी के स्टेटमेंट के पहले, एडवाइस के पहले शायद वो 65 के बगैर 80 परसेंट स्मॉल कैप में रख रहे थे, राइट? तो शायद अभी सेबी ने ऐसे कह दिया तो उन्होंने स्टडी किया तो कह तो प्रॉब्ली 80 को लेकर 75 किया, वो पाँच परसेंट की जो स्मॉल कैप या मिड कैप में सेलिंग हुई और लार्ज कैप का बाइंग हुआ, उसी के कारण करेक्शन बहुत आ गया, बिकॉज स्मॉल कैप सेगमेंट में फ्री फ्लोट बहुत कम होते हैं, क्योंकि प्रमोटर ही साठ पैंसठ परसेंट स्टॉक को ओन करते हैं, वो तो बाहर ट्रेडिंग में नहीं आती। फिर इंस्टीट्यूशनल ओनर्स दस बीस परसेंट रखते हैं, तो खाली पब्लिक के हाथ में जो होता है फ्री फ्लोट वो बहुत कम होता है। तो थोड़ा बहुत एक दो परसेंट भी उसमें सेलिंग हुआ तो गिरावट भयंकर आएगी। वन टू, जैसे वो गिरावट आती है, ये जो ट्रेडर्स होते हैं ना, जिन्होंने बहुत दुगना तीन गुना अपने जो स्टॉक एक टिप पे एक और खरीदा, वो जाके झट से बेचने लगे, क्योंकि उनको डर था कि इसका बहुत एक, एक वॉलेटाइल इफेक्ट आ जाएगा। तो उसने उन्होंने जो बेचा तो नेचुरली उन स्टॉकों में ज्यादा करेक्शन आया। तो मेरा मानना है कि ये करेक्शन एक हेल्दी करेक्शन था, जो भी कारण इसके लिए था, और आने वाले दिन में मैं ऐसे करेक्शन का रिपीट नहीं देख रहा हूं। क्यों? क्योंकि एक बार वो क्वालिटी और नॉन क्वालिटी का फर्क सामने दिख गया। सेकंड चीज है कि ये उन्नीस हजार करोड़ की एसआईपी बुक जो है म्यूचुअल फंड्स के हाथों में, उसमें मेरा मानना है कि आठ हजार से साढ़े आठ हजार करोड़ आपको मिड कैप और स्मॉल कैप में एसआईपी है। तो हर महीने आठ साढ़े आठ हजार करोड़ फंड मैनेजर के हाथ में स्मॉल और मिड कैप स्टॉक्स खरीदने लायक पैसा आ रहा है। तो जैसे ही कुछ क्वालिटी कंपनियां गिरती है तो वो जाके झट से खरीदेंगे। तो मेरा, मेरे ख्याल में अगर आप एक क्वालिटी के ऊपर ध्यान दें और एक डाइवर्सिफिकेशन और म्यूचुअल फंड की एक्सपर्टीज जो स्टॉक पिकिंग में होती है उसके ऊपर भरोसा करें, तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ा करेक्शन म्यूचुअल फंड की जो पोर्टफोलियोज है स्मॉल एंड मिड कैप में, उतना ज्यादा करेक्शन मैं आने की संभावना नहीं देख रहा हूं। इसलिए सावधान रह के आप एसआईपी के जरिए इसमें कंटिन्यू करेंगे तो फायदेमंद रहेगा, कोई बड़ी डरावट की जरूरत नहीं है।
हाँ, और इनफैक्ट ये जो आंकड़े आ रहे थे इस बार एम्फी के, association of mutual funds in India के, वो बोल रहे हैं कि छब्बीस हज़ार आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए फरवरी में इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में इनफ्लो देखने को मिला है, जो कि 23.3% बढ़ा है और 36 महीने कंसेक्यूटिव इक्विटी फंड्स में पॉजिटिव इनफ्लोज देखने को मिले हैं सिंस मार्च 2021। मार्च 2021 में हर महीने, उसके बाद से हर महीने पॉजिटिव इनफ्लोज देखने को मिले हैं इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में। और ऊपर से investments through systematic investment plans reach all time high levels, a new all time high level of 19,186 crore rupees in February. ये तो 19,186 करोड़ रुपए एक ही महीने में आ रहा है एसआईपी के जरिए। सर, पर ये एक मुश्त निवेश ना बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स ने small cap mutual fund schemes में रोक दिया, इसके पीछे क्या मंशा थी और क्या सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट्स जारी रख सकते हैं? ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट क्यों? क्योंकि अगर पैनिक आ जाता है तो फिर ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए ना, फिर तो वन टाइम म्यूचुअल फंड पैसा लगाने की अनुमति होनी चाहिए, रोका क्यों गया?
क्योंकि जो जिन फंडों ने इसको रोका है उनके पास बहुत ज्यादा पैसा आके उनके पोर्टफोलियो में नॉर्मल एवरेज एक म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो में 50-60 स्टॉक के लेवल पे रहना चाहिए। ऐसी माहौल में 75-80 तक ही जा सकते हैं। बट कुछ म्यूचुअल फंड ने 180 तक स्टॉक खरीदने पड़े क्योंकि उनको फ्लोस इतना आ गया था। अब 180 स्टॉक में इन्होंने निवेश किया, अब उससे ऊपर 200 या 250 तक तो नहीं लेके जा सकते। और हर एक स्टॉक का भी एक नियम होता है कि पोर्टफोलियो के अंदर उसके 10% से ज्यादा नहीं रखना चाहिए। दूसरा नियम कि उसकी फ्री फ्लोट या उसके ओनरशिप के अंदर भी आपको 8-10% के नीचे रखना चाहिए। तो इसलिए आपको बहुत डाइवर्सिफाई। अब क्वालिटी के ढूंढते ढूंढते हुए आप total 250 stock small cap index में 180 में आपने निवेश कर दिया तो बाकी क्या रहा? इसलिए ऐसे फंडों ने अपना फ्लो स्टॉप किया, वो अच्छी बात है। मगर बहुत 40 ऐसे एमसीज है ना जिसके पास स्मॉल कैप फंड है, उस पर खाली 3-4 गिन, गिने चुने ने ही स्टॉप किया है, बाकी सब फंड हाउसेस है जिन्होंने नहीं स्टॉप किया। जैसे हमारे फंड हाउस को जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि हमने देखा कि हमारी लिक्विडिटी सिचुएशन और हमारी इन्वेस्टर और डिस्ट्रीब्यूटर कॉन्सेंट्रेशन बहुत कंफर्टेबल है, तो हम तो पैसा ले रहे हैं, एसआईपी के थ्रू भी ले रहे हैं, लमसम भी ले रहे हैं। बिकॉज वो एक चीज होती है कि बहुत पोलराइज्ड अगर फ्लोज कुछ 2-3 फंडों को जाते हैं तो उन्होंने स्टॉप किया है, उनके लिए उनके फंड मैनेजर की आउटलुक। मगर ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में अपॉर्चुनिटीज है जिसके पास क्वालिटी के ऊपर ढूंढते हुए हम निवेश कर सकते हैं, इसलिए कोई डरने की जरूरत नहीं है। एक म्यूचुअल फंड ने बंद कर दिया तो दूसरी ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए और निवेश कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अच्छा, पर ना लो, लोगों ने इक्विटी म्यूचुअल फंड में, जैसे आपने भी बोला कि स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में बहुत सारे इनफ्लोज आने शुरू हो गए थे, तो एनएफओस भी तो बहुत सारे आने शुरू हो गए थे बाजार की तेजी में।
हम्म।
स्मॉल कैप और मिड कैप में तो पैसा बना 2022 में जिस तरीके से बना, तो वो उन एनएफओस का क्या होगा जिसमें उन्होंने पैसा डाला? क्या उसमें नियमित निवेश जारी रखें? अभी स्मॉल कैप मिड कैप में जो तनाव है वो over a period of time neutral हो जाएगा, नलिफाई हो जाएगा?
हाँ बिल्कुल। तो एनएफओस जो आते हैं आप देख लीजिए कि किस तरह के, देखिए अब सेक्टोरल एनएफओस आते हैं ना, तो वो क्या होता है कि एक अपॉर्चुनिटी होता है उसमें एंट्री टाइम और एग्जिट टाइम दोनों आपको मन में रखने के लिए। बट डाइवर्सिफाइड म्यूचुअल फंड होता है तो एनएफओ में क्या होता है कि थोड़ा बहुत एक महीने का और दो महीने का एक staggered approach to the market करने का एक शक्ति आ जाता है। तो वो भी देख सकते हैं कि क्या कुछ करेक्शन आ रहा है तब जाके मैं खरीदूं। तो फंड मैनेजर के हाथ में थोड़ा बहुत ज्यादा एक फ्लेक्सिबिलिटी एनएफओ के जरिए आ जाता है, वो एक बात है। दूसरी बात यह है कि एनएफओ में जब निवेश करते हैं आपको उस फंड का तो ट्रैक रिकॉर्ड नहीं होगा, बाकी बा-, उस फंड हाउस के बाकी फंड का ट्रैक रिकॉर्ड देकर और इस पे दे रहे हैं, तो उसमें आपको वो देखना चाहिए कि क्या fund house different types of funds को अच्छा मैनेज कर रही है, फिर वो जो अभी कर रहे हैं। अभी देखिए मोस्टली आप देखें तो स्मॉल कैप मिड कैप ऐसी सभी एग्जिस्टिंग फंड हाउसेस के पास ये तो फंड आ गए हैं। नए फंड हाउसेस जो लॉन्च हो रहे हैं वो कर रहे हैं, मगर उनके पास क्या एक्सपीरियंस है, उनके फंड मैनेजर बाकी किसी फंड हाउस में स्मॉल कैप मैनेज किया है तो लॉन्च कर रहे हैं, ये सब थोड़ा जानकारी लेकर फिर आप निवेश कीजिए इसमें। वैसे तो मुझे एनएफओ एक तरीका है, एग्जिस्टिंग फंड और एनएफओ में आप देखें तो एग्जिस्टिंग फंड में को ट्रैक रिकॉर्ड आपको मिलता है जिससे आप जज कर सकते हो कि ओवर लॉन्ग टर्म इसने कैसा डिलीवर किया है। उसके बाद आप देख रहे हैं ये लोग क्या है ना, ये दस रुपए पे मिल रहे हैं, इससे सस्ता में मिल रहा है, ये गलत बात है, क्योंकि दस में मिले या हजार एनएवी मिले, अल्टीमेटली stockmarket में वही स्टॉक को उसी दाम पे खरीदना है ना। तो इसलिए एनएफओ का आइडिया देखिए, ट्रैक रिकॉर्ड देखिए फंड मैनेजर का और फंड हाउस का, फिर आप निवेश किए, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें।
अच्छा, भारतीय शेयर बाजार पे आपका आउटलुक क्या है? और एक और ट्रिगर है, अब कंपनियों के नतीजे आने वाले हैं, तो ये तिमाही नतीजे में सबसे बेहतर परफॉर्मेंस आपको किस सेक्टर की लगती है?
देखिए परफॉर्मेंस अब इस तिमाही की बात करें तो अब हम फेस्टिवल सीजन के आंकड़े तो पिछले तिमाही में थोड़ा बहुत आगे थे, मगर जो एंड में जो हुआ से दिसंबर क्रिसमस की और जो सेल्स है उसका शायद जनवरी फरवरी मार्च में उनके आंकड़े दिखेंगे, तो अप्रैल से जो रिजल्ट आ रहा है उसका एक इम्पैक्ट दिखेगा। सेकंड चीज मैं कह रहा हूँ कि कंजम्पशन के नंबर कुछ बहुत पोलराइज्ड है, कुछ सेगमेंट्स में अच्छे दिख रहे हैं, अभी टू व्हीलर में अभी थोड़ी जान आ गई है और ट्रैक्टर में थोड़ा दबाव दिख रहा है, तो हर एक में एक स्पेसिफिक चीज है। मगर मेरे ख्याल में ना इस क्वार्टर की अर्निंग्स में ध्यान आपको क्या अर्निंग्स आती है इसमें कम देना चाहिए, आपको जो आउटलुक बता रहे हैं, क्योंकि ये end of the financial year है, तो हर कंपनी अपने अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए प्लान कैसा है, उनकी ऑर्डर बुक कैसी है, उसके ऊपर बातचीत करेगी एनालिस्ट कॉन कॉल में। मेरे ख्याल में मार्केट उन चीजों के ऊपर ज्यादा रिएक्ट करेगा और ये जो नंबर्स आते हैं वो समझे कि पिछले साल का आंकड़ा है, हो गया है, हो चुका है, आने वाले दिन की क्या बात है, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंस रखेगा। तो मैं एनालिस्ट का जो ये एक डिस्कशन होता है, कंपनी की जो गाइडेंस होती है फ्यूचर के बारे में क्या दिख रहे हैं, वो नंबर वन। नंबर टू, डोमेस्टिक प्राइवेट सेक्टर का कैपेक्स साइकिल अभी शुरू नहीं हुआ क्योंकि कैपेसिटी यूटिलाइजेशन एक 75 परसेंट पे अटक गया है। तो हमें ये बहुत जरूरी देखना है कि क्या कैपिटल गुड सप्लायर्स को उनके बाइंग कंपनीज कह रहे हैं कि अगले छह महीने में ऑर्डर दूँगा, यानी कैपेक्स साइकिल प्राइवेट सेक्टर की भी शुरू हो रही है, वो आएगी तो बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट रहेगा क्योंकि कैप गुड साइकिल का जो स्टॉक्स है वो ऑलरेडी चल चुके हैं इस उम्मीद पे। अगर वो उम्मीद और रीइंफोर्स होगी तो उसमें और आगे चलकर भी बढ़त दिख सकता है। तो वो मेरा ध्यान उस, इस अर्निंग्स तिमाही में होगा आउटलुक और गाइडेंस के ऊपर ज्यादा।
ओके, पर पर्टिकुलरली कोई ऐसी थीम्स हैं, पॉकेट्स हैं, सेक्टर्स हैं जो रियल आउट परफॉर्म कर सकते हैं, चाहे इस तिमाही में नहीं सही, over a period of time 2024, 2025 तक कौन सी थीम्स हैं जो डोमिनेट करेंगी स्टॉक मार्केट पे?
मेरे को ना ये जो कहते हैं तो बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज, अभी बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस में लोग एक ये करते हैं कि खाली लेंडिंग के बारे में सोचते हैं, पर लेंडिंग का भी रुझान अच्छा होगा क्योंकि जब प्राइवेट सेक्टर का कैपेक्स शुरू होता है तो बैंक्स ही प्राइमरी लेंडर्स होंगे और जो निम पे ऊपर एक कंप्रेशन रिसेंटली आपको दिखा और आरबीआई ने जो रिस्ट्रिक्शंस रिटेल लेंडिंग पे डाल रहे हैं उसका कॉर्पोरेट लेंडिंग का ग्रोथ मैं अगले साल डेढ़ साल में बहुत जबरदस्त देख रहा हूं। तो कॉर्पोरेट बैंक्स का मैं नेट इंटरेस्ट मार्जिन वाइडन होते हुए दिख रहा हूं। उधर इंटरेस्ट रेट का भी रेजिस्टेंस कम होगा बिकॉज कंपटीशन उतना नहीं होता है। जब एक हजार करोड़ पांच हजार करोड़ की लोन होती है तो दो तीन बैंक मिलाकर उसको दे देती है, वेरस रिटेल में बहुत मारामारी होती है। तो एक बैंकिंग सेक्टर के ऊपर। सेकंड मैं कहूंगा कि एनबीएफसी अच्छे एनबीएफसी अच्छे करेंगे, मगर the other side of the balance sheet यानी फाइनेंशियल सर्विस में आते हैं AMCs, listed AMCs, stock broking companies, wealth management companies, stock market infrastructure companies, insurance companies. यहाँ पे मेरा बहुत बड़ा स्टोरी दिख रहा है क्योंकि ये जो जॉब क्रिएशन की जो सिलसिला शुरू होगी पीएलआई के पीछे और पर कैपिटा इनकम की बढ़त, तो उसमें क्या होगा कि मेरे ख्याल में सेविंग्स का शेयर अभी 2000 के करीब है हमारा पर कैपिटा इनकम। आप देखेंगे तो जब 1000 था 2012 में और उस एक डिकेड में हम दुगना हो गए 1000 से 2000, तब बैंक डिपॉजिट की ओवरऑल ग्रोथ तीन गुना हुई थी। यानी जैसे ही आपको पर कैपिटा बढ़ता है तो सेविंग्स का रेशियो और भी बढ़ता है। अब हम अगले चार पांच साल में इसको वापस चार साढ़े हजार चार चार हजार साढ़े चार हजार करोड़ के लेवल पे हम पर कैपिटा को बढ़ते हुए देख रहे हैं। तो सेविंग्स का पोटेंशियल जो मार्केट के थ्रू आएगा ना, मैं जैसे मैंने पहले भी कहा बैंक का शेयर घट रहा है और म्यूचुअल फंड का बढ़ रहा है, तो ये मेरे लिए फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर द पेनिट्रेशन का स्टोरी बहुत जबरदस्त एक मीडियम टर्म का ग्रोथ स्टोरी है। तो मैं ओवरऑल बीएफएसआई पैक में आप ध्यान देंगे तो मेरे लिए रिसेंटली उसका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है, तो इसीलिए मेरे लिए आउटलुक, क्योंकि वैल्यूएशंस भी अभी रीजनेबल है, तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा स्ट्रांग ग्रोथ अगली तीन साल पाँच साल में बीएफएसआई स्पेस में दिख रहा है। वन सेकंड मैं कहूंगा कि हाई एंड कंजम्पशन, जैसे पर कैपिटा इनकम बढ़ती है, लोग अपना रोटी कपड़ा मकान बेसिक जो कहते हैं एफएमसीजी या कंज्यूमर स्टेपल्स, उससे बढ़कर डिस्क्रिशनरी कंजम्पशन, जिसमें आते हैं कंज्यूमर ड्यूरेबल्स, जिसमें आते हैं हाउसिंग और जिसमें आती है ऑटो, बड़ी बड़ी कार खरीदने की। ये मैं देख रहा हूं अगेन एक बहुत बड़ा लंबा स्टोरी है जो इस इंफ्रास्ट्रक्चर स्टोरी के पीछे जो जॉब क्रिएशन के कारण पर कैपिटा इनकम की बढ़त होगी, वो एक लॉन्ग टर्म प्ले है जहां पे आप एक बहुत बड़ा वी शेप्ड रिकवरी दे सकते हैं, देख सकते हैं।
ओके राइट सर, क्योंकि आप फिर से वही बात है कि बहुत बड़े म्यूचुअल फंड के एमडी हैं, ये ना अभी जो ज़्यादातर जो नए निवेशक आ रहे हैं वो इन्वेस्टिंग की बजाय ट्रेडिंग कल्चर को अपनाना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और ये ट्रेंड भी बता रहा है। हमारा जो एफ एन ओ टर्नओवर है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा बन गया है हमारे मार्केट में एफ एन ओ टर्नओवर। अभी के हिसाब से अगर किसी को समझाना हो कि कंपाउंडिंग का फ़ायदा क्या होता है तो आप उसे क्या सलाह देंगे और शेयर बाजार में वेल्थ बनाने की सही अप्रोच क्या होनी चाहिए?
देखिए, मैं एक चीज़ कहूँगा कि मैनकाइंड का ह्यूमन नेचर गैम्बलिंग की ओर ऑलवेज है। स्टॉक मार्केट में अभी गैम्बलिंग है एफ एंड ओ के थ्रू, उसके पहले हॉर्स रेसिंग पे था, तीन पत्ते पे था। तो नेचर होता है कि you know मेरे को ग्रीड जो होता है, ग्रीड एंड फियर के बाद में ग्रीड जो होता है, तो ऐसे पार्टिसिपेंट्स रहेंगे ही। मैं उनको देखिए, उन वो क्लियरली क्विक जल्दी पैसा बनाने की एक कोशिश में आ रहे हैं, उनको जाके लॉन्ग टर्म निवेश ये सब बात करेंगे ना तो आपको थूक के साइड में जाके वो अपना काम करते रहेंगे। तो उनके लिए एक ही चीज है कि ये ज्यादातर ट्रेडिंग स्टॉक ब्रोकर्स के थ्रू करते हैं, तो थोड़ा बहुत उनको अपना जो है अर्निंग्स, जो प्रॉफिट बुक करते हैं या जो भी करते हैं, उसमें एसआईपी के जरिए मेरे को वो बहुत बड़ा पोटेंशियल दिख रहा है। थोड़ा बहुत एसआईपी डालेंगे तो वो डालेंगे, अरे तुम पूछ रहे हो डाल दो, तो धीरे धीरे उनको एसआईपी के जरिए ही एक लॉन्ग टर्म निवेशक आप बना सकते हो। ऐसी जो हॉट बटन एफ एंड ओ के थ्रू क्विक बक कमाने की कोशिश है, बिकॉज अल्टीमेटली उनका फैक्टर ही है क्विक बक, वो लूज करने के लिए भी तैयार है। तो वो बात गैम्बलिंग का जो है वो तो वैसे ही रहेगा, मगर जनरल एक निवेशक को ये पावर ऑफ कंपाउंडिंग ये स्टोरी बताने के लिए सिंपल सी चीज, आई थिंक एसआईपी से बेहतर कुछ चीज नहीं है, क्योंकि जैसे ही मार्केट में करेक्शंस आती है, रुपी कॉस्ट एवरेजिंग भी आके उसको हाथ देती है। तो मेरे ख्याल में ये एसआईपी का रूट, क्योंकि छोटा छोटा आंकड़ा अगर हर महीने आप डालेंगे तो वो भी देखेगा, अच्छा ठीक है जाने दो जाने दो, ध्यान नहीं देता है। फिर सडनली आप तीन साल के बाद देखेगा वो जो भी पैसा डाला है उसको अपने लाखों रुपए बन गए, तब ही उसकी माइंडसेट चेंज होगी क्यों नहीं उसकी, बिकॉज कल्चर जो है आज है ना, कल्चर है ईएमआई का, buy now pay later, right. तो उसको हमें बदलना चाहिए, सेव नाउ बाय लेटर।
राइट। तो वो जो है it's a fundamental investor education piece जो पूरे इंडस्ट्री को साथ मिला के करना चाहिए। और ये युवा जो है, जो डीमैट अकाउंट खुल रहे हैं, युवा जो है वो ज्यादातर सॉफ्टवेयर या नई प्रोफेशनल्स है जिनको एक असेट ओनरशिप की कॉन्सेप्ट ही नहीं है। वो गाड़ी नहीं खरीदते हैं, उबर या ओला में जाते हैं, वो घर नहीं खरीदते हैं, रेंट पे रह जाते हैं, उनको सब इमीडिएट एक्सपेंडिचर का एक आउटलुक है। तो वो एक सोशल इफेक्ट है जो हमें धीरे-धीरे बताना है उनको कि मार्केट में निवेश करते हुए आप बेहतर चीज फ्यूचर में खरीद सकते हो कंपेयर टू आप आज क्या खरीद पा रहे हो। इतना आसान नहीं है ये, ये कोशिश जारी रहना है, मगर उसी के लिए मैं कह रहा हूँ एसआईपी ही एक रूट है जिसके पास से वो समझ सके कि छोटे-छोटे इंस्टॉलमेंट से भी बड़े-बड़े अब मैच्योरिटी का जो आप प्लान कर सकते हैं अच्छी फ्यूचर में एक इन्वेस्टमेंट अल्टीमेटली उनके लिए ये बताना है, ये पोस्टपोनमेंट ऑफ कंजम्पशन है। उनको ये नहीं सोचना कि अरे मैंने इन्वेस्ट कर दिया तो खर्चा नहीं कर पाऊंगा, नहीं, एक बेटर बेहतर खर्चा फ्यूचर में कर सकते हो, यही है इन्वेस्टमेंट का basic rule. It's a postponement of today's consumption to tomorrow.
यहाँ लाइफस्टाइल ही बदल जाएगा। इनफैक्ट छोटा निवेश अगर आप आज नियमित रूप से करना शुरू करते हैं तो लंबी अवधि में उसका बहुत फ़ायदा होगा। अच्छा, अभी तो वैसे गोल्डन पीरियड चल ही रहा है, शेयर बाजार बहुत बेहतर रिटर्न दे गया, ऊपर से गोल्ड, प्रॉपर्टी बाजार में भी अच्छे रिटर्न मिल गए। एक सवाल ये भी है सर, प्रॉपर्टी मार्केट ना ये बिल्कुल बूम कर गई है एकदम से, और ये अभी पता चलता है प्रॉपर्टी प्राइसेस को देख के। अगर आप नोएडा एनसीआर रीजन में देखो तो पिछले डेढ़ साल में प्रॉपर्टी के दाम बहुत स्पीड से बढ़े हैं और बिल्डर्स का फोकस भी लग्जरी प्रोजेक्ट्स पे एकदम से हो गया है। अब सबका सपना होता है कि अपना एक घर हो, तो ऐसे में उस घर की डाउन पेमेंट करने के लिए या फिर जो घर पहले साठ लाख का था वो सवा करोड़ का हो गया एकदम से अचानक से एक दो साल के अंदर अंदर, तो ऐसे सपने को पूरा करने के लिए म्यूचुअल फंड में एसआईपी अगर कर लें तो क्या लोन की किस्तें भरना आ, समय से पहले लोन की किस्तें भरी जा सकती हैं, इतना कॉर्पस इकट्ठा हो सकता है? और दूसरा, क्या पूरे घर के अमाउंट के लिए या फिर डाउन पेमेंट के लिए भी पैसा इकट्ठा हो सकता है? आप क्या सलाह देंगे और कौन से म्यूचुअल फंड से पोर्टफोलियो बना सकते हैं निवेशक, ये भी बता दें।
देखिए, पहली बात यह है कि अगर आपने एक बीस साल का लोन लिया और ईएमआई का खाली दस परसेंट आपने एसआईपी के जरिए कोई भी एक ब्रॉड मार्केट फंड जैसे फ्लेक्सी कैप या लार्जर मिड कैप फंड में निवेश किया, मेरा मानना है कि जो बीस साल का लोन रहे आप पंद्रह साल में उसको भर पाएंगे। तो सिंपल सी बात है, उतना इंटरेस्ट सेविंग्स आपका होगा, पांच साल का जो इंटरेस्ट है वो सेविंग्स हो सकता है और आपके लोन भी जल्दी आपके घर अपनी घर बन जाएगी, नॉट के गिरवी रखी हुई घर। तो मेरे ख्याल में टेन टू फिफ्टीन परसेंट आपके जो ईएमआई है उसको आप एसआईपी में निवेश कीजिए, वो एक बात मैं सलाह दूंगा। सेकेंड थिंग इज कॉर्पस अगर वो डालना है आपको, राइट, तो इसमें क्या होता है ना कि घर खरीदने के लिए जो कॉर्पस चाहिए आपको तो तीन साल तो मिनिमम रखिए। तो तीन साल के बाद मैं कहूंगा कि आपको बेस्ट मैं निवेश की सलाह दूंगा लार्ज कैप पे रहिए, क्योंकि उधर क्या होता है ना, स्मॉल कैप की तरह आपको इतना बढ़त नहीं होगा, मगर एट द सेम टाइम गिरावट जैसे जो फरवरी मार्च के बाद आई वो भी नहीं होगा। तो आपको वो स्टेबिलिटी चाहिए, क्योंकि आपके वो घर के लिए, वो मार्जिन मनी के लिए वो पैसा चाहिए। आप रिस्क नहीं ले सकते कि उस वक्त पे, उस क्षण में अब मार्केट गिर रहा है या स्मॉल कैप करेक्ट हो रहे हैं। तो मैं large and mid cap, large cap में उस पैसे को और एक बारह से पंद्रह परसेंट का आप रिटर्न मान के आप निवेश करेंगे तो आपको चार साल में या पांच से छह साल में दुगना हो सकता है आपका पैसा। इवन बारह परसेंट पे देखिए, रूल ऑफ सेवेंटी टू अप्लाई होता है, छह साल में दुगना, पंद्रह परसेंट आ गया तो चार साल में आपको करीबन दुगना हो सकता है। तो ये बात मैं कहूंगा कि आप वो जो एक कॉर्पस का जो मार्जिन मनी के लिए कर रहे हैं उसको large cap, large and mid cap ऐसे क्षेत्र में लगाइए और तीन से पांच साल, पांच छह साल आप वेट करेंगे तो डबल हो जाएगा, तो आपके घर के लिए वो भी फायदेमंद होगा। तीसरा, आपने पूछा मुझसे कि कौन से स्कीम्स में आपको निवेश करना चाहिए। मेरा ये मानना है कि आपको लॉन्ग टर्म India की ग्रोथ स्टोरी मिड कैप की स्टोरी है। India एक मिड कैप का देश है, क्योंकि इसमें ट्रू जो डोमेस्टिक ग्रोथ का है उसमें सेवेंटी एटी परसेंट, अब खाली आईटी स्टॉक्स को छोड़िए मिड कैप के अंदर, बाकी सब ज्यादातर डोमेस्टिक ओरिएंटेड स्टॉक्स होते हैं आईटी और फार्मा को छोड़कर। तो मिड कैप सेगमेंट एक लॉन्ग टर्म निवेश के लिए सबसे बेहतरीन है। अब इसमें स्मॉल कैप का क्या हाथ होता है? स्मॉल कैप बहुत साइक्लिकल होती है, तो स्मॉल कैप मेरे लिए एक पांच से सात साल का आपके पास कुछ गोल है अचीव करने के लिए, तो पांच से सात साल में और बिजनेस साइकिल की शुरुआत के करीब आप निवेश करेंगे। जैसे ही पांच से सात साल में बिजनेस साइकिल एंड हो रहा है तो आप निकालने की जरूरत है। तो स्मॉल कैप में थोड़ा आपको एंट्री और एग्जिट दोनों को मैनेज करना है over a period of time, और एक एडवाइजर, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर आपको ये सलाह दे सकता है कि ये बिजनेस साइकिल के तौर पर आप निवेश एंटर कीजिए, एग्जिट कीजिए। ब्लाइंड लॉन्ग टर्म के लिए मैं मिड कैप का बेटर समझूंगा। एट द सेम टाइम आपको वॉलेटिलिटी कम चाहिए तो लार्ज कैप और लार्ज एंड मिड कैप बेहतरीन और फ्लेक्सी कैप ये बेहतरीन है, क्योंकि आपकी रिस्क एपेटाइट भी इसमें आपको देखने की जरूरत होती है, क्योंकि हर निवेशक इक्वल नहीं होता है। किसी को दस परसेंट का गिरावट आ गया तो डर जाता है, अरे अरे जाके पैसा निकाल जाता है। कोई कहता है अरे दस परसेंट गिरा तो मैं और भी ज्यादा निवेश करूंगा। तो एक मेंटालिटी होती है जो आपका रिस्क प्रोफाइल, वो आपके आपको स्टडी करना होता है या एक एडवाइजर के जरिए आप स्टडी कीजिए और वहां पे देखेंगे अगर आपकी रिस्क की एक एपेटाइट कम है तो मैं कहूंगा कि large cap, large and mid cap में आप ज्यादा निवेश करें, जहां पे डिसेंट रिटर्न्स आपको definitely inflation beating returns in a post tax basis तो मिलेंगे। और मैं कहूंगा कि ऐसे लोगों को sixty seventy percent large and large cap और large and mid cap flexi cap में लगाना चाहिए और बाकी मिड कैप में टैक्टिकली आप लगा सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। तो एक चीज है कि सबसे कंजर्वेटिव जो इन्वेस्टर होते हैं फिर भी उनको एक फ्यूचर में बेटर फ्यूचर, भविष्य की बेटर ये थे, तो मैं हाइब्रिड कैटेगरी का रिकमेंडेशन दूंगा, जहां पे होते हैं बैलेंस एडवांटेज फंड, जहां होते हैं अग्रेसिव हाइब्रिड फंड, जहां होते हैं मल्टी एसेट एलोकेशन फंड जिसमें गोल्ड भी शामिल होता है। ये सब 10 टू 12% का रिटर्न और पोस्ट टैक्स में 10% ही लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से इक्विटी ओरिएंटेड ये हाइब्रिड्स में, तो आपको डेफिनेटली बैंक डिपॉजिट से दुगना पोस्ट टैक्स बेसिस पे रिटर्न मिलेगा। At the same time 25, 30, 40% जो कभी-कभी इक्विटी मार्केट में होता है वो नहीं आएगा। मगर अगर आपका रिस्क एपेटाइट बहुत कम है तो ऐसी हाइब्रिड कैटेगरीज में आप निवेश कीजिए और रेगुलर इनकम अगर चाहिए तो यहाँ में से आप एसडब्ल्यू के जरिए कितना आपको मंथली एक्सपेंसेस चाहिए उसको आप आसानी से उठा सकते हैं एट टू टेन परसेंट, क्योंकि उतना रिटर्न तो लॉन्ग टर्म में बन जाएगा। तो एट टू टेन परसेंट आप एसडब्ल्यू के थ्रू निकालें तो ये रिटायर्ड पीपल के लिए भी बहुत एक आइडियल फंड होती है ये हाइब्रिड कैटेगरी।
राइट सर, आखिरी प्रश्न होगा आपसे, थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ा दीजिए इस समय निवेशकों का, क्योंकि बहुत ज़्यादा उठा पटक देखने को मिली मार्केट में और अभी भी पोर्टफोलियोज में तनाव है। बाजार तो रिकॉर्ड लेवल्स पे दिखाई देता है लेकिन लोगों के पोर्टफोलियोज में नहीं हो पाया इस बार, बहुत ज़्यादा डेंट पड़ गया ऑलरेडी। अभी आपसे बात हो रही है बाईस हज़ार तीन सौ के लेवल पे निफ्टी, अगर आप अभी पंद्रह दिन पहले हम ज्वाइन हुए होते तो इक्कीस सात सौ का लेवल भी दिखाई दे गया था, वो तो एकदम से तेज़ी पकड़ ली मार्च के एंड आते आते। तो अभी फ़िलहाल आप इस साल का आउटलुक क्या बताएंगे मार्केट को लेकर, और अगर कोई टारगेट रखना हो निफ्टी पे इस साल के लिए या फिर टिल ये जो फिस्कल एंड होता है इसके लिए क्या टारगेट्स आ सकते हैं?
देखिए, मैं, मैं कहूँगा कि इस साल में आपको जो पिछले साल का रिटर्न हुआ उसकी उम्मीद मत रखिए, ओके, फर्स्ट थिंग, क्योंकि बेस लो था पोस्ट कोविड। सेकंड, जो म्यूचुअल फंड की पेनिट्रेशन की स्टोरी, एसआईपी की स्टोरी पिछले साल डेढ़ साल में ही शुरू हुई, तो सडनली एक बर्स्ट ऑफ लिक्विडिटी आके मार्केट को उन्होंने सपोर्ट दिया है। तो अगले साल में क्या है कि ये इंडिया स्टोरी ज्यादातर डिस्काउंटेड है, सभी को पता है इंडिया की स्टोरी, तो पैसा आएगा मगर वैल्यूएशंस ऑलरेडी बहुत बढ़ चुके हैं। एक तो मैं कहूंगा रीजनेबल एक्सपेक्टेशन रखिए। क्या है reasonable expectation? Large cap Nifty के सेगमेंट में मैं कहूंगा कि आप 12 से 14% का एक्सपेक्टेशन रखिए, क्योंकि नॉमिनल जीडीपी उसी हिसाब से बढ़ेगी और निफ्टी का प्लस माइनस उधर ही होगा। मिड कैप में मैं समझता हूं को आपको थोड़ा उसमें 15 टू 18 भी हो सकता है, स्मॉल कैप में थोड़ा उससे बेहतर भी 18 टू 20। तो पिछले बार आपने देखा कि twenty four percent, sixty percent, seventy percent ऐसा एक उम्मीद रखकर अगर वो नहीं हुआ तो नाराज हो जाएगा, ये बात फर्स्ट आपके मन से हटा दीजिए। और जो मैं रिटर्न्स कह रहा हूं कि एंटिसिपेट कर सकते हो आप एक साल में, वो तो बेहतर है आपको, क्यों आपको उससे नाराजगी होनी चाहिए, राइट? तो एक जो कह रहा हूं low double digit to high double digit across the cap curve, large cap to you know small cap, ये उम्मीद आप रख के चलेंगे तो आप ज्यादा डिसअपॉइंट नहीं होंगे और उस हिसाब से आप निफ्टी का आज से कंपाउंडिंग कर दीजिए, आपका नंबर तो मिल जाएगा आपको।
बहुत शुक्रिया सुनील सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और BIZ Tak को अपना समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, धन्यवाद। Best wishes to all.
Thank you.
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BIZTAK के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।